Hello friends, welcome back to NCERT Mantra. अगर आप D T plus B T G T social science candidate हैं और चाहते हैं कि 2024 में आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाए, तो ये जो आज की वीडियो है वो आपके लिए ही है। डी टी प्लस बी की तैयारी करने वाले बच्चों को ये पता होगा कि previous year questions करने कितने ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और अगर previous year questions ठीक से किए जाएँ तो आपका सिलेक्शन यहाँ से काफ़ी ज़्यादा अश्योर हो जाता है। लेकिन previous year questions करते कैसे हैं ये आपको इस वीडियो सीरीज़ को फॉलो करके जानना होगा। बच्चे क्या करते हैं कि previous year questions के आंसर याद करके चले जाते हैं, जिससे उनको जीरो परसेंट फ़ायदा होता होगा। कोई फ़ायदा नहीं है अगर आप सिर्फ क्वेश्चंस के आंसर याद करके जाएंगे। Previous year questions करते हुए हर एक क्वेश्चन की डिटेल एक्सप्लेनेशन करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आने वाले एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा। हो सकता है एक आधा हो भी जाए, लेकिन टॉपिक्स ज़रूर रिपीट होंगे, ठीक है। तो आपको हर एक क्वेश्चन की डिटेल एक्सप्लेनेशन करके जानी है, उस टॉपिक को करके जाना है। तो ये जो वीडियो सीरीज़ है इसमें हम हर एक क्वेश्चन की डिटेल एक्सप्लेनेशन करते हैं, हर एक टॉपिक को कवर करते हैं। और आज की वीडियो में हम इस सीरीज़ की क्लास 16 को कंटिन्यू करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है NCERT Mantra और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है NCERT Mantra ऑफिशियल। दो इसलिए हैं कि ग्रुप पर आप मैसेज कर सकते हैं, आपका कोई क्वेश्चन है वो पूछ सकते हैं। चैनल पर आप मैसेज नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर आपको नोट, नोट्स, पीडीएफ और प्रीवियस पेपर अवेलेबल हो जाते हैं। और क्योंकि यहाँ पर कोई मैसेज नहीं कर सकता तो आपके लिए नोट्स वगैरह ढूंढना बहुत आसान हो जाता है। तो अगर आप चाहें तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन करते हैं। वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है और साथ साथ नोट्स बनाने हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। क्वेश्चन है, which provisions of the treaty of Versailles is correct. इनमें से वर्साई की ट्रीटी को लेकर कौन से प्रोविजन सही थे या सही हैं? The Versailles treaty redo the border of Europe. तो पहला है वर्साई की जो ट्रीटी थी उसने यूरोप की सीमा को फिर से परिभाषित किया। और दूसरा है आर्टिकल 231 में ये बोला गया कि जो वॉर क्राइम्स हैं उनके लिए जो जर्मनी है वो गिल्टी है, ठीक है। सारे वॉर क्राइम्स के लिए जर्मनी को दोषी माना गया। तो पहले आंसर देख लेते हैं। तो जो आंसर है वो ए है, दोनों ही जो स्टेटमेंट है वो सही है। अब इस टॉपिक को समझिए, यहाँ से और क्या क्वेश्चन आएंगे। तो पहली चीज़, ये सारी कहानी शुरू होती है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से, ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ था? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में दो ग्रुप थे। एक तरफ थे अलाइज, अलाइज को हम मित्र राष्ट्र भी बोल देते हैं कई बार, मतलब हिंदी में मित्र राष्ट्र बोलते हैं, और दूसरी तरफ थे केंद्रीय शक्ति या सेंट्रल पावर, ठीक है। ये दो ग्रुप्स थे और इसमें कुछ कंट्री शामिल थी। तो इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ के नाम आपको याद कर लेने हैं। कौन कौन सी कंट्री शामिल थी? तो जो एलाइज थे या मित्र राष्ट्र थे, एलाइज की जो इंपॉर्टेंट कंट्रीज थी वो थी ब्रिटेन, ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया और बाद में यूएसए भी इसमें शामिल हो गया था। और यूएसए के शामिल होने के बाद जो एलाइज थे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए थे, ठीक है। तो एलाइज में थे ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया और यूएसए। दूसरी तरफ थे सेंट्रल पावर या केंद्रीय शक्ति हिंदी में बोलते हैं। जो सेंट्रल पावर थे उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कंट्री थी जर्मनी। और कौन कौन थे? ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं बोल रही हूँ मैं, ऑस्ट्रिया, ठीक है, ऑस्ट्रिया था और बुल्गारिया, ये कुछ कंट्रीज थी।
अब हुआ क्या था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जैसे ही एलाइज में यूएसए शामिल हुआ 1917 में, तो एलाइज बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए और इन्होंने सेंट्रल पावर या यूँ कहें कि जर्मनी को हरा दिया, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो सेंट्रल पावर है या जो जर्मनी है वो हार गया था। और जर्मनी के हारने के बाद ही ये जो वर्साई की ट्रीटी थी, ट्रीटी ऑफ वर्साई, इसको लाया गया था। इस वर्साई की ट्रीटी के दो प्रोविज़न तो आपके सामने हैं स्क्रीन पर, और भी कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस थे जो आप यहाँ पे देखिए। तो जो वर्साई की ट्रीटी थी, सबसे पहले एक ध्यान रखें कि ये जर्मनी पर थोपी गई थी और जर्मनी पर, जर्मनी के अगेंस्ट थी ये। और जर्मनी जो था उसके लिए बहुत ज़्यादा ह्यूमिलेटिंग मानी जाती है, बहुत ज़्यादा अपमानजनक मानी जाती है ये वर्साई की संधि। क्यों मानी जाती है, अब ये देखिए, क्योंकि इसके जो प्रोविजंस थे ना वो जर्मनी के लिए बहुत ज़्यादा अपमानजनक थे। कैसे? पहला, जो जर्मनी के जितने भी ज़्यादा, जितनी भी कॉलोनीज थी, जितने भी उपनिवेश थे, वो सब इस ट्रीटी के ज़रिए जर्मनी से ले लिए गए। दूसरी चीज़, जर्मनी को वॉर क्राइम्स के लिए गिल्टी माना गया और उस पर कंपनसेशन थोपा गया, उससे फोर्सफुली कंपनसेशन लिया गया। कितना? सिक्स बिलियन पौंड का कंपनसेशन जर्मनी से लिया गया। तीसरी चीज़, जर्मनी का एक क्षेत्र था राइनलैंड, जहाँ पर रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। राइनलैंड को भी ऑक्यूपाई कर लिया गया और जर्मनी से ले लिया गया, ठीक है। तो जो जर्मनी थी, जो जर्मनी था उस पर इतनी ज़्यादा शर्तें थोपी गई जो बहुत ज़्यादा अपमानजनक थी। तो ये थी आपकी वर्साई की संधि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हुई थी। आपको ये बहुत ध्यान से करना है और इसके नोट्स बनाने हैं साथ साथ। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day the sun rays fall vertically over the Tropic of Cancer. इनमें से किस दिन जो सन रेज हैं वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर सीधी पड़ती हैं, सूर्य की किरणें जो कर्क रेखा है उस पर सीधी या लंबवत पड़ती हैं। तो इसका आंसर है ए, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून। और क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर जो आपको ध्यान रखना है कि जो ट्वेंटी फर्स्ट जून है ना, ट्वेंटी फर्स्ट जून का जो डे है वो लॉन्गेस्ट डे होता है ईयर का। Twenty first June is the longest day of the year, सबसे बड़ा दिन होता है ईयर का, ठीक है। तो आपको ये फैक्ट जो है वो याद रखना है। Third question, who based his ideas on how to change the world on the scientific analysis of society through history. तो इनमें से वो कौन थे जिन्हें ये लगता था कि अगर हम इतिहास के जरिए समाज का वैज्ञानिक विश्लेषण करें, ठीक है, अगर हम हिस्ट्री के जरिए जो सोसाइटी है उसका साइंटिफिक एनालिसिस करें तो दुनिया को बदल सकते हैं। इनमें से किसको ये लगता था? तो इसका आंसर है कार्ल मार्क्स। और कार्ल मार्क्स के ऊपर जो है आने वाले पेपर में भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप ये कार्ल मार्क्स को एक बार ध्यान से पढ़ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिटवीन 1820 टू 1913, 1820 से 1913 के बीच में वो कौन सी कंट्रीज थी जिन्होंने यूरोप में जो ग्रेन है उसको इंपोर्ट किया, यूरोप में अनाज का आयात किया और उसकी वजह से जो कृषि की कीमतें हैं उनमें गिरावट आई। इनमें से कौन सी कंट्रीज ने जो अनाज है उसको यूरोप में आयात किया, यूरोप में भेजा, ठीक है, जिससे कृषि की जो कीमतें हैं उनमें गिरावट आनी शुरू हो गई। तो पहले आंसर देख लीजिए, फिर एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताऊंगी। इसका आंसर है यूनाइटेड स्टेट्स एंड कनाडा, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप जान लीजिए इस क्वेश्चन में जो इससे थोड़ा सा रिलेटेड है। जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी ना, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जितनी भी कंट्री शामिल हुई थी उन सबकी इकॉनमी पर बहुत फ़र्क पड़ा था, बहुत ज़्यादा असर हुआ था, ठीक है। लेकिन इन सभी में जो यूएसए था ना, उसकी उसकी इकॉनमी ने सबसे जल्दी रिकवरी की थी। यूएसए की इकॉनमी ने सबसे जल्दी रिकवरी की थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, और इसकी वजह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ये जो यूएसए था वो इंटरनेशनल डेप्टर से इंटरनेशनल क्रेडिटर बन गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि वो कौन सी कंट्री है जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद इंटरनेशनल डेप्टर से इंटरनेशनल क्रेडिटर बनी। तो यूएसए पहले विश्व युद्ध के बाद इंटरनेशनल डेप्टर से इंटरनेशनल क्रेडिटर बन गया था और बहुत ज़्यादा पावरफुल होकर सामने आया। Next question, when was Delhi captured during the revolt of 1857? अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, जो विद्रोह हुआ था, उसमें दिल्ली पर कब कब्जा किया गया? तो पहले आंसर देख लीजिए। आंसर है 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, ट्वेंटियथ सितंबर 1857। अब क्योंकि दिल्ली पूछ लिया है तो कुछ इंपॉर्टेंट शहर हैं जो आगे पूछे जा सकते हैं। पहला है लखनऊ। पूछ सकते हैं कि लखनऊ को कब कैप्चर किया था? तो लखनऊ को कैप्चर किया था मार्च 1858 में, याद कर लेना। यहाँ पर बेगम हजरत महल थी, अगर आपको याद होगा तो। और लखनऊ के बाद दूसरा है कानपुर। जो कानपुर है उसको कैप्चर किया था 16 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। कानपुर को कब कैप्चर किया था? 16 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन। तो ये दो फैक्ट हैं इससे related. Next question, Robert Owen was the first to use the word socialist in dash in his cooperative magazine. तो जो रॉबर्ट ओवन थे उन्होंने अपनी सहकारी पत्रिका में कौन से ईयर में सोशलिस्ट शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था? तो इसका आंसर है 1827 में रॉबर्ट ओवन ने इस शब्द का प्रयोग किया था। Next question, which of the following planets comes under the category of Jovian planet? इनमें से कौन सा वो प्लेनेट है जो जोवियन ग्रह में शामिल है? तो आंसर है बी, सैटर्न। और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सबसे पहले आप देख लीजिए, जो जोवियन प्लैनेट्स है ना वो टोटल चार हैं। टोटल चार प्लैनेट्स को जोवियन प्लैनेट में शामिल किया जाता है और उन चारों के नाम आपको याद करने हो सकता है अगली बार वो पूछ लें। पहला है जुपिटर, ठीक है, एक पेपर में आ ही गया है सैटर्न, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। इन चारों को जो है जोवियन प्लेनेट बोला जाता है, इन चारों को कलेक्टिवली, ठीक है। तो आपको ये याद करना है, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। हो सकता है अगली बार कोई दूसरा पूछ ले। Next question, who was the first geologist to devise an instrument used to detect an earthquake? इनमें से कौन थे जिन्होंने भूकंप का पता लगाने के लिए उपकरण तैयार किया था सबसे पहले, ठीक है। तो इसका आंसर है चांग हेंग। और एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि वो इंस्ट्रूमेंट जो अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? सिस्मोग्राफ। ज़्यादातर बच्चों को पता होगा कि वो इंस्ट्रूमेंट जो अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं सिस्मोग्राफ।
Next question, the UN charter was signed on twenty six June 1945 by representatives of dash country. तो 26 जून 1945 को जब यूएन चार्टर पर सिग्नेचर हुए तो कितनी कंट्रीज ने सिग्नेचर किए थे उस दिन? तो इसका आंसर है 50। और यूनाइटेड नेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, यूनाइटेड नेशंस के ऊपर मैंने जीएस में वीडियो डाली हुई है, आप चाहें तो वो देख सकते हैं जीएस सीरीज में। Next question, in the context of the communist manifesto, तो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो बुक है उसको लेकर इनमें से कौन से जो स्टेटमेंट है वो सही है, ये आपको बताना है। पहली स्टेटमेंट है कि इसे इस कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो बुक को कार्ल मार्क्स और चार्ल्स फॉरियर ने लिखा था, पब्लिश, और ये 1848 में पब्लिश हुई थी। तो ये स्टेटमेंट गलत है, अभी बताऊंगी क्यों। और their thoughts became the basis of the struggle of the oppressed, और उनके जो थॉट थे, उनके जो विचार थे, वो शोषितों के संघर्ष का आधार बने, मतलब जिन लोगों पर अत्याचार किए जाते थे ना, ठीक है, उनके, उन्होंने इस बुक के आधार पर, इस बुक को आ, कह सकते हैं हम, इस बुक ने उनको लड़ने की ताकत दी, ठीक है। अब ये जो सेकंड स्टेटमेंट है वो ठीक है, ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे अभी, तो आंसर है सी। अब एक चीज़ देख लीजिए कि कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो जो थी उसको लिखा किसने था, ये आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है दोबारा से। तो एक तरफ तो कार्ल मार्क्स थे जो कि सही है, और दूसरी तरफ जो थे वो कार्ल मार्क्स के साथ साथ थे फ्रेडरिक एंजल्स। फ्रेडरिक एंजल्स जो थे वो इस बुक के राइटर थे, ठीक है। तो कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल्स इन दोनों ने मिलके कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो जो थी उसको लिखा था। और ये बुक पब्लिश कब हुई थी ये भी देख लीजिए, तो ट्वेंटी फर्स्ट फैब 1848 को ये जो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो थी वो पब्लिश हुई थी। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। Next question, which of the following characteristics of metamorphic rock is correct. इनमें से मेटामॉर्फिक रॉक या कायांतरित चट्टानों को लेकर कौन सी विशेषता जो है वो सही है? तो पहला है these rocks are denser and harder than the original protolith. ये जो चट्टानें हैं वो प्रोटोलिथ की तुलना में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं या हार्ड होती हैं। दूसरा, these rocks don't contain fossils, in rocks में फॉसिल्स या जीवाश्म नहीं होते। और तीसरा है कॉन्ग्लोमरेट एक प्रकार की रूपांतरित चट्टान है, या कॉन्ग्लोमरेट जो है वो मेटामॉर्फिक रॉक है। तो इसका आंसर जो है वो क्या होगा, वो होगा फर्स्ट एंड सेकंड। ये दोनों स्टेटमेंट सही है, तीसरा गलत है। अब इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लीजिए जो आने वाले एग्जाम में आ सकता है। सबसे पहली चीज़, जो रॉक्स होती हैं ना वो तीन तरह की होती हैं। पहली होती है इग्नियस, इग्नियस को हिंदी में बोलते हैं आग्नेय। एक एक करके समझाती हूँ मैं। जो इग्नियस रॉक्स हैं वो कैसे बनती हैं, तो वो मैग्मा, मैग्मा के ठंडा होने से बनती हैं, ठीक है। जो इग्नियस रॉक्स हैं वो मैग्मा के ठंडा होने से बनती हैं। जो दूसरी रॉक होती हैं वो होती है सेडिमेंट्री रॉक्स, और हिंदी में बोलते हैं अवसादी चट्टानें। सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं वो सेडिमेंट्स जो होते हैं उनके डिपॉजिट होने से बनती हैं, ठीक है। जब अवसाद जो है वो जमा हो जाते हैं एक के ऊपर एक, तो उनके डिपॉजिट होने से सेडिमेंट्री जो रॉक्स हैं वो बनती हैं। और जो तीसरी होती हैं वो कौन सी होती है, वो मेटामॉर्फिक रॉक होती है, जो भी पढ़ा था, ठीक है।
तो ये सही है कि जो मेटामॉर्फिक रॉक है उनमें फॉसिल नहीं होता। कौन सी रॉक में फॉसिल होता है? सेडिमेंट्री रॉक्स में, क्योंकि वो सेडिमेंट्स के डिपॉजिट होने से बनती हैं, तो सेडिमेंट्री रॉक्स में जो फॉसिल्स हैं वो पाए जाते हैं, ठीक है। आने वाले पेपर में हो सकता है सेडिमेंट्री रॉक का पूछ लें, ठीक है। तो सेडिमेंट्री रॉक्स में फॉसिल पाए जाते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, जो ये कॉन्ग्लोमरेट की बात हुई थी, ये मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है, तो ये कौन सी रॉक है? ये सेडिमेंट्री रॉक होती है, ठीक है। जो कॉन्ग्लोमरेट है ये सेडिमेंट्री रॉक होती है, तो आपको ये याद रखना है नाम इसका। आगे चलते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is correctly matched. इनमें से कौन से जो है वो सही से सुमेलित किए गए हैं। पहला है Soviet German non aggression pact, Soviet German गैर आक्रामकता संधि 1939। दूसरा है ट्रीटी ऑफ लॉजेन, लॉजेन की संधि 1923। इसका जो आंसर है वो सी है। दोनों ही जो स्टेटमेंट है वो सही से मैच की गई हैं। तो ये थी आज की वीडियो। ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही आज की वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you.